Hello and welcome दोस्तों, मेरा नाम है साहिल और आप देख रहे हैं अपना मन पसंदीदा YouTube channel Sahil free dish. दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करेंगे projector क्या होता है, projector का काम क्या होता है, projector कितने प्रकार का होता है। तो दोस्तों वीडियो की शुरुआत करने से पहले हम आपको बता दें, अगर अभी तक आपने हमारी इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक कर लीजिए, साथ ही साथ इस वीडियो को शेयर भी कर दें और नए मेहमान हैं तो सब्सक्राइब भी करना ना भूलें, क्योंकि ऐसी ज्ञानवर्धक जानकारी सिर्फ और सिर्फ Sahil free dish YouTube channel पे मिलती है। तो दोस्तों वीडियो की शुरुआत कुछ इस प्रकार से करेंगे, हम आपको बताएंगे projector के प्रकार। तो दोस्तों projector का पहला जो है DLP यानी कि डिजिटल लाइट प्रोसेसिंग projector, जी हाँ दोस्तों, और दूसरा है LCD liquid crystal display projector और तीसरा है LED। अब दोस्तों इनके काम क्या हैं, इनके काम इनकी क्षमता के अनुसार अलग अलग हैं। तो दोस्तों ये यूज कहाँ होता है, जैसे बड़ी बड़ी पार्टियां हुई, संग्रहालय हुआ, ठीक है, या आपको अपने किसी प्रोजेक्ट को बहुत लोगों के सामने प्रस्तुत करना है तो वहां पे आप ले जाके उस चीज को में दिखा सकते हो। यानी कि आप एक छोटी सी टीवी में तो नहीं दिखा सकते ना, बड़े से पर्दे पे आपको दिखाना होगा जहां पे सैकड़ों लोग बैठे हुए हैं। तो दोस्तों projector भी आपको अलग अलग रेट का मिलता है, कोई 10,000 का मिलता है, कोई 5,000 का मिलता है, कोई लाखों तक का मिलता है। यानी कि projector आप जब सिनेमा हॉल में फिल्म देखते हैं तो वो भी projector से चल रहा होता है। तो यानी कि projector बहुत ही महंगे, करोड़ों रुपए तक के projector आते हैं। जो बड़े बड़े सिनेमा हॉल में projector लगते हैं वो बहुत ही महंगे projector होते हैं। तो खैर हम छोटे स्तर के projector की बात कर रहे हैं। छोटे स्तर के projector आप अपने घर में तो लगा सकते हैं, लेकिन आपका घर भी वैसा होना चाहिए। अब मान लो हम LED की जगह पे हम एक projector लगा लेते हैं, एक छोटा सा एक डब्बा आएगा, उस projector को हम लगा लेंगे तो अब उसमें क्या होगा, 20,000 घंटे की चलने की उसकी क्षमता होगी। 20,000 घंटे चलने के बाद वो धीरे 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 डाउन होता जाएगा। ऐसा मैं अपनी तरफ से नहीं बोल रहा हूँ, ऐसा मैं नेट पे मैंने देखा, तमाम जगह पे मैंने पढ़ा, उस हिसाब से, उसके ही हिसाब से मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रहा हूँ। हालांकि projector सब मैं यही कहूँगा कि अगर आप 3000, 4000, 5000 का अगर आप projector लेने के मूड में हैं तो आप projector ना लें। अगर आप जनरल घर में अगर आप यूज करना चाहते हो तो आप उसे ना लें। projector के फ़ायदे भी हैं, बहुत सारे फायदे हैं। और दूसरी तरफ अगर आप सिर्फ अपने घर के लिए लेते हो तो वहाँ पे नुकसान होता है। आप अपने सिर्फ पर्सनल घर में यूज करने के लिए अगर आप लेते हो, दीवार पे अगर आप लगा लेते हो, पर्दे पे लगाते हो, तो वो क्या धुंधली पिक्चर क्वालिटी आती है। यानी कि 20,000 25,000 के अगर अंदर के रेंज में अगर आप प्रोजेक्टर लेते हो तो वहाँ पे क्या है कि जो पिक्चर क्वालिटी है एकदम धुंधली आएगी। तो धुंधली से अच्छा है कि हम क्यों ना अपने घर में एक 6,000 7,000 12,000 15,000 20,000 की एक टीवी लगा लें, LED लगा लें, वो सही रहेगा। तो मेरे कहने का मतलब ये है कि आप अगर प्रोजेक्टर लेने के विचार में हो तो प्रोजेक्टर आप मत लो, ठीक है। प्रोजेक्टर आपके लिए नहीं है ना हमारे लिए है, प्रोजेक्टर उन लोगों के लिए है जो बड़ी बड़ी जगहों पे जाते हैं या अपना कुछ उनके पास कोई ऐसा प्रोजेक्ट होता है उनको दिखाना होता है, हजारों लोगों को दिखाना होता है, तो वहाँ के लिए ये चीज़ होता है। या अगर आप शादी ब्याह में फिल्मों को दिखाना चाहते हैं तो आप खरीद सकते हो प्रोजेक्टर, ठीक है। लेकिन सस्ते रेंज में अगर ये भी काम करना है तो सस्ते रेंज में आप प्रोजेक्टर खरीदने के मूड में हो तो प्रोजेक्टर मत लेना, ठीक है। मेरी तो यही राय है आप लोगों से। अगर आपके भी मन में कोई ऐसा सवाल हो या अगर कुछ ऐसी बातें हो वो आप हमसे शेयर करें, उसकी वीडियो बना के हम आप सभी के साथ शेयर करेंगे। साथ ही साथ आप ये भी बताएं कि ये हमारी वीडियो आपको कैसी लगी, यहाँ पे हमारी वीडियो में क्या कमी है, क्या मतलब क्या अच्छाइयाँ हैं, क्या बुराइयाँ हैं, ज़रूर आप हमसे भी शेयर करें। हमारे अंदर भी, हमारी वीडियोज के भी अंदर क्या अगर कुछ कमी हो तो ज़रूर आप एक्सप्लेन करें हमारे साथ। तो दोस्तों आशा ही नहीं पूरा विश्वास है कि ये वीडियो आप लोगों को अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी हो तो हिट्स लाइक करें, शेयर करें, नए मेहमान हैं तो सब्सक्राइब भी करना ना भूलें, क्योंकि भाई का है चैनल, भाई किसी भी न्यूज़ को देता है डंके की चोट पे।